नमस्कार दोस्तों, हम j.krishnamurti की book first and last freedom का hindi अनुवाद प्रथम और अंतिम मुक्ति पढ़ रहे थे, जिसका आज हम प्रश्न उत्तर के भाग में से पैंतीसवें प्रश्न को पढ़ेंगे, जो कि है मन की निश्चलता के ऊपर। krishnamurti से प्रश्न पूछा गया कि आप मन के निश्चल होने की बात क्यों करते हैं और यह निश्चलता है क्या? krishnamurti, अगर हम कुछ भी समझना चाहते हैं तो क्या मन का शांत होना आवश्यक नहीं है? अगर हमारी कोई समस्या है तो हम उसकी चिंता में डूबे रहते हैं, है ना? हम उसकी छानबीन करते हैं, हम उसका विश्लेषण करते हैं, हम उसकी ऐसी तैसी कर डालते हैं, और यह सब इस उम्मीद से कि हम उसे समझ पाएंगे। क्या प्रयास, विश्लेषण, तुलना या किसी मानसिक उठापटक के जरिए भला हम कुछ समझ पाते हैं? निश्चय ही समझ तभी आती है जब मन बिल्कुल खामोश होता है। यह कहा जाता है कि जितना अधिक हम भूख के या युद्ध के प्रश्न से अथवा और किसी भी मानवीय समस्या से जूझेंगे, उतना ही अधिक हम उसे समझ पाएंगे। क्या यह सच है? शताब्दियों से युद्ध हो रहे हैं, व्यक्तियों के बीच एवं समाजों के बीच द्वंद्व बना हुआ है। आंतरिक एवं बाह्य युद्ध निरंतर जारी है। क्या उस युद्ध का, उस द्वंद्व का निपटारा हम और अधिक द्वंद्व अथवा संघर्ष से, किसी चालाकी भरे प्रयत्न से कर सकते हैं? अथवा हम समस्या को केवल तभी समझ पाते हैं जब प्रत्यक्ष रूप से हम उसके सामने होते हैं, जब हम तथ्य का सामना कर रहे होते हैं। और हम किसी तथ्य का सामना तभी कर पाते हैं जब मन एवं तथ्य के बीच बाधा उत्पन्न करने वाला कोई विक्षोभ नहीं होता। अतः यदि हम समझना चाहते हैं तो क्या यह जरूरी नहीं है कि मन मौन हो? आप निश्चय ही यह प्रश्न करेंगे कि मन को कैसे निश्चल किया जा सकता है। आपकी तत्काल प्रतिक्रिया यही होगी, होगी ना? आप कहते हैं मेरा मन क्षुब्ध है और मैं उसे शांत कैसे रखूं? क्या कोई पद्धति मन को शांत कर सकती है? क्या कोई सूत्र, कोई अनुशासन मन को निश्चल कर पाता है? ऐसा किया जा सकता है, परंतु जब इस प्रकार मन को शांत बना दिया जाएगा तो वह मौन होगा, निश्चलता होगी? बिल्कुल नहीं। या कि वह मन या कि वह मन को किसी विचार में, किसी सूत्र में, किसी शब्दावली में जकड़ लेना होगा। ऐसा मन तो एक मृत मन होगा।
अधिकांश व्यक्ति जो कि आध्यात्मिक तथाकथित आध्यात्मिक होने का प्रयास करते हैं, मृतप्राय होते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने मन को शांत रहने के लिए प्रशिक्षित किया होता है। उन्होंने शांत रहने के लिए अपने आप को किसी नुस्खे में कैद कर लिया होता है। स्पष्ट है कि ऐसा मन कभी मौन नहीं होता, उसे केवल दमित कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है। मन केवल तभी मौन होता है जब वह इस सत्य को देख लेता है कि समझ तभी संभव है जब मन मौन हो। यानी यदि मैं आपको समझना चाहूँ तो मुझे शांत होना होगा, मुझमें आपके विरुद्ध कोई प्रतिक्रिया ना हो, मैं पूर्वाग्रह युक्त ना रहूँ, मुझे अपने समस्त निष्कर्षों को, अपने अनुभवों को हटाकर आपके समक्ष आना होगा। जब मन संस्कारग्रस्तता से मुक्त होता है, केवल तभी मेरे लिए समझ पाना संभव होता है। जब मैं इस बात के सत्य को देख लेता हूँ तभी मन मौन होता है और तब यह प्रश्न नहीं उठता कि मन को कैसे शांत बनाया जाए। केवल सत्य ही मन को उसकी उद्भावनाओं, कल्पनाओं से मुक्त कर सकता है। सत्य को देख पाने के लिए मन को इस तथ्य का एहसास हो जाना चाहिए कि जब तक वह विक्षोभ की हालत में है, उसके लिए कुछ भी समझ पाना मुमकिन नहीं है। मन की निश्चलता कोई ऐसा लक्षण नहीं है जिसे इच्छा शक्ति के द्वारा, आकांक्षा की किसी क्रिया के द्वारा पैदा किया जा सके। यदि ऐसा होता भी है तो वह मन जकड़ा हुआ, अलग थलग व मृतप्राय होता है और इसलिए उसमें सामंजस्य, नमनीयता, सहज स्फूर्ति नहीं होती। ऐसा मन सृजनशील नहीं होता। तो अब हमारा प्रश्न यह नहीं है कि मन को निश्चल कैसे किया जाए। प्रश्न यह है कि कोई भी समस्या सामने आते ही उसके सत्य को कैसे देखा जाए। मन एक सरोवर के समान है जो वायु के स्थिर होते ही शांत हो जाता है। हमारा मन क्षुब्ध है क्योंकि हमारे पास समस्याएँ हैं और समस्याओं से बचने के लिए हम मन को शांत बनाते रहते हैं। परंतु मन ने ही इन समस्याओं का प्रक्षेपण किया है और मन से अलग कोई समस्या नहीं है। और जब तक मन संवेदनशीलता की किसी भी धारणा का प्रक्षेपण करता रहता है, किसी भी प्रकार की निश्चलता का अभ्यास करता रहता है, वह निश्चल कभी नहीं हो पाता। जब मन को यह एहसास हो जाता है कि स्थिर निश्चल होने से ही समझ संभव है, तब वह नितांत मौन हो जाता है। वह मौन थोपा हुआ नहीं होता, अनुशासनजन्य नहीं होता। वह एक ऐसी शांति होती है जिसे बेचैन मन समझ ही नहीं सकता।
मन की शांति की तलाश में कई लोग सक्रिय जीवन त्याग कर किसी गांव का, किसी आश्रम का या पहाड़ों का रुख करते हैं या फिर किसी विश्वास में खुद को कैद कर लेते हैं या अपने को परेशान करने वाले लोगों से बचते रहते हैं। ऐसा अलगाव मन की निश्चलता नहीं है। किसी अवधारणा, किसी विचार में मन को बंद कर लेना या उन लोगों से बचते रहना जो जीवन को और जटिल बना दिया करते हैं, इस सबसे मन की शांति नहीं आ सकती। मन की निश्चलता का आगमन तभी होता है जब अनुभव संचयन के द्वारा अलगाव की कोई प्रक्रिया नहीं होती, बल्कि जब संबंध की समस्त प्रक्रिया को पूर्णतया समझ लिया जाता है। यह संचयन मन को जीर्ण बना देता है। जब मन ताज़ा होता है, संचयन की प्रक्रिया से मुक्त और नवीन होता है, केवल तभी मन के प्रशांत होने की संभावना होती है। ऐसा मन मृतप्राय नहीं होता, वह अतीव सक्रिय होता है। निश्चल मन सर्वाधिक सक्रिय मन होता है, किंतु यदि आप इसके साथ प्रयोग करेंगे, गहराई से इसकी जांच करेंगे तो स्पष्टता देख पाएंगे कि इस निश्चल निश्चलता में विचार का कोई प्रक्षेपण नहीं है। विचार सभी स्तरों पर स्मृति की प्रतिक्रिया होता है एवं विचार सृजन की अवस्था में कभी नहीं हो सकता। विचार सृजनशीलता को अभिव्यक्ति दे सकता है, लेकिन वह स्वतः कभी भी सृजनशील नहीं हो सकता। जब मौन होता है, मन की वह प्रशांति जो कि कोई परिणाम नहीं है, तब हम देख पाएंगे कि उस मौन में एक असाधारण गतिविधि है, एक असाधारण क्रियाशीलता है जिसे विचार से क्षुब्ध मन कभी नहीं जान सकता। उस निश्चलता में कोई उधेड़ बुन नहीं होती, कोई विचार नहीं होता, कोई स्मृति नहीं होती। वह निश्चलता सृजन की अवस्था है जिसकी अनुभूति तभी हो सकती है जब मैं की समस्त प्रक्रिया का पूर्ण बोध हो, पूरी समझ हो, नहीं तो निश्चलता का कोई अर्थ नहीं है। केवल उसी निश्चलता में, उसी शांति में जो कि कोई परिणाम नहीं है, उस चिरंतन का अन्वेषण हो पाता है जो काल से परे है। तो दोस्तों, यह प्रश्न यहीं ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। And finally thank you for your valuable time.